Welcome back friends, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel healing pearls 777 में। आई आइए आज के दिन देखते हैं कि हम क्या रीडिंग करेंगे। आज के दिन हम रीडिंग करेंगे उन लोगों के बारे में जो सन 2021 में अपने लिए एक नया लाइफ पार्टनर चाहते हैं, लव को ढूंढ रहे हैं और अभी तक सिंगल हैं और लेकिन रेडी टू मिंगल हैं। तो हम देखेंगे उन्हीं लोगों के बारे में कि जो अपनी लाइफ में एक पार्टनर को चाहते हैं। और ये डिटेल रीडिंग होगी, थोड़ी सी लंबी हो सकती है, तो इसमें हम देखेंगे क्या आप लोगों का कनेक्शन हो सकता है, क्या आपके पार्टनर की पर्सनैलिटी हो सकती है, क्या वो ढूंढ रहे हैं, क्या आप ढूंढ रहे हैं, क्या ब्लॉकेजेस हो सकते हैं, किस तरह का कनेक्शन रहेगा, क्या पोटेंशियल रहेगा रिलेशन का, और देखेंगे आप लोगों के लिए डिवाइन गाइडेंस। तो जब हम ब्लॉकेजेस की बात करेंगे तो हम यहाँ उन ब्लॉकेजेस की बात भी करेंगे जो कि आपकी तरफ से लग रहे होंगे, तो इसके लिए प्रिपेयर रहिएगा क्योंकि हर इंसान में कमी होती है। अपनी कमियों पर काम कर लें तो हम अपनी चीज़ में, अपनी लाइफ में चीज़ों को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। हो आप ये बात समझेंगे। और यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आती है, अगर आप ये वीडियो देखना पसंद करते हैं और अगर आपने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहते हैं तो आपको दे रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, आप उसको भर सकते हैं, टीम आपसे कनेक्ट हो जाएगी ईमेल पर। और अगर आप चाहते हैं इंस्टाग्राम पे फॉलो करना तो इंस्टाग्राम पे भी बिल्कुल आप फॉलो कर सकते हैं। तो आइए रीडिंग स्टार्ट कर लेते हैं। आपके सामने रखे हैं यहाँ पे दो कार्ड्स, एक पे एक पे ये टू हार्ट्स हैं और एक में ये पार्टनर हार्ट एक्सचेंज कर रहे हैं। तो आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और दोनों में से एक पाइल चुन लीजिएगा, एक कार्ड चुन लीजिएगा। और टाइम स्टैम्प्स मैं आपको दे दूंगी पिन कमेंट के अंदर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप डायरेक्ट अपनी टाइमिंग पे जाके आप अपनी रीडिंग देख सकते हैं। और आइए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। आइए देख लेते हैं जिन्होंने भी रेड कार्ड को चुना था उन लोगों के लिए क्या मैसेजेस आ रहे हैं और क्या अपने पार्टनर में वो ढूंढ रहे हैं, किस तरह का उनका पार्टनर हो सकता है, क्या उसके सन साइन हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो कार्ड आया है नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड। तो ये कार्ड बता रहा है कि आपके पार्टनर हो सकते हैं जेमिनाई, लिब्रा या एक्वेरियस, या ये आप भी हो सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो आपका ये कार्ड बता रहा है, ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पेन के अंदर रही हैं आपके पार्टनर। कुछ इस तरह से रही होंगे कि उनकी लाइफ एक स्ट्रगल रही होगी, एक पेन में रही होगी, बहुत ज़्यादा प्रेशर में भी रहे होंगे और कहीं ना कहीं एक बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो सकता है उनका कोई रिलेशन रहा हो, या हो सकता है उनकी फैमिली लाइफ इस तरह से रही हो, या उनकी लाइफ में कुछ इस तरह से चीज़ें चली हों जिसमें वो बहुत ज़्यादा प्रेशर के अंदर रहे हों, या अपने ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर फील करते हों, या अपनी चीज़ों को वैसे लेके चलते हों कि वो हैंडल ना कर पाते हों। लेकिन एक बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर के अंदर तो उनके ऊपर रहा है और कहीं ना कहीं ये प्रोसीजर ख़त्म तो होने जा रहा है, लेकिन एक एक बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर उनके ऊपर ज़रूर दिखाई दे रहा है कि लोगों ने बहुत ज़्यादा फोर्स किया है उन्हें।
कहीं ना कहीं एक आपके साथ बहुत अच्छा रिलेशन लाइफ में वो अपना ऐसा पार्टनर चाहते हैं जिसके साथ वो एक अच्छा रिलेशन बना सकें, एक अथॉरिटी वाला रिलेशन बना सकें जिसमें उनका हक हो, जिसमें जिसमें उनका प्यार हो, जिसमें एक और कहीं ना कहीं आपके पार्टनर यहाँ पे देख रहे हैं एक ट्रेडिशनल रिलेशन को, यानी कि जिस तरह का एक घर चलता है जिसमें प्यार होता है, परिवार होता है, सुख संपत्ति होती है, बच्चे होते हैं, एक हारमोनी होती है। आपके पार्टनर कहीं ना कहीं इसी तरह के इंसान हैं जो अपनी लाइफ के अंदर चीज़ों को बनाना चाहते हैं और इसी तरह की लाइफ को जीना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं ये कार्ड भी यही बता रहा है कि आप भी कुछ ना कुछ ऐसा ही चाहते हैं। सबसे ज़्यादा यहाँ पे ना बेबी की फीलिंग बहुत स्ट्रांग आई है कार्ड को देखकर कि बेबी आप चाहते हैं अपने अपनी लाइफ के अंदर बहुत जल्दी बेबी को चाहते हैं या बच्चे, हो सकता है आप लोगों में से कुछ लोगों को बच्चे बहुत पसंद हो, उनके साथ वो टाइम स्पेंड करना पसंद करते हो, उनको खिलाना पसंद करते हो। हो सकता है आप लोगों के घर में बहुत सारे बेबीज़ भी हों, मतलब होते हो होते हुए हों, यानी कि जैसे आपकी कोई सिस्टर हो उसका हुआ हो या उसके कुछ ऐसा रिसेंट में होता भी दिखाई दे रहा है कि हुए हैं आपके यहाँ पे बच्चे और आपको उनको खिलाने का बहुत शौक़ है और आप बच्चों की एनर्जी के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो पाते हैं क्योंकि आपकी एनर्जी भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्यारी है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बहुत ज़्यादा इमोशन से भरी हुई है। तो कहीं ना कहीं आप बच्चों के साथ बहुत स्ट्रांगली कनेक्ट हो पाते हैं। तो यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके घर में जैसे कि बच्चे पहले किसी के हुए, फिर किसी के हुए, फिर किसी के हुए, तो बच्चों के साथ बहुत घिरे हुए दिखाई दे रहे हैं आप। ऐसा कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि कुछ ना कुछ साल के अंतराल से आपके घर में छोटे छोटे बेबीज़ बहुत हैं और उन बेबीज़ के साथ में आपको भी ये शौक़ है कि आपके घर में भी बेबीज़ जल्दी हों जिनको आप उनसे खिला सकें और आपका अपना बेबी हो जिसके साथ आप अपना टाइम स्पेंड कर सकें। यहाँ पे एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रही है। और आप में से कुछ लोग कुछ आने वाले शायद समय के अंदर ही बहुत जल्दी शादी करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी शादी जल्द से जल्द हो जाए। देखिए आपके जो पार्टनर होंगे वो बहुत अच्छे दिल के होंगे, बहुत अच्छे स्वभाव के होंगे, बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस वाले होंगे, इमोशन से भरे होंगे, रिलेशनशिप को बहुत अच्छे से चलाना चाहते होंगे। ये कार्ड तो यही बता रहे हैं, कार्ड्स की एनर्जी भी यही बता रही है कि आपके पार्टनर तो ढूंढ रहे हैं ऐसे किसी शख्स को जो कि उनसे बहुत प्यार कर सके, जिससे वो बहुत ज़्यादा प्यार कर सकें, जिसके साथ वो एक हैप्पी मोमेंट को स्पेंड कर सकें और बहुत ज़्यादा प्यार से भरे होंगे, इमोशन से भरे होंगे, हैप्पीनेस से भरे होंगे, सब चीज़ों को कंट्रोल करके चलते होंगे, अपने इमोशंस पे बहुत ज़्यादा अच्छा कंट्रोल होगा उनका, सबकी हेल्प करते होंगे। एक हेल्पिंग नेचर के इंसान दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे वो कि बहुत हेल्पिंग नेचर के होंगे, बहुत ज़्यादा इमोशनल होंगे, लेकिन लेकिन उनका जो माइंड होगा बहुत स्ट्रांग होगा, यानी कि वो इमोशनल अपने लेवल पे होंगे, लेकिन जब चीज़ों को करने की बारी आती होगी, जब काम को करने की बारी आती होगी या जब अपने परिवार को संभालने की बारी आएगी, अपने परिवार को प्रोटेक्ट करने की बारी आएगी, तो वो अपने हाथ में तलवार लेने से भी नहीं चूकेंगे और अपने परिवार को, अपनी चीज़ों को, अपने अपने सम्मान को प्रोटेक्ट करने के लिए तलवार भी निकाल सकते हैं, यानी कि वो लड़ भी सकते हैं। तो एक तरफ उनकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हार्टेड है और एक तरफ उनकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि जो अपनी चीज़ के लिए, अपने हक के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और वो अपने परिवार को या अपने लोगों को प्रोटेक्ट करने में बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे। तो आप इनके साथ रहेंगे बहुत ज़्यादा सेफ एंड सिक्योर, क्योंकि अपने परिवार को साथ में इनको लेके चलने की बहुत इनके मन के अंदर ये बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग है कि मैं अपने परिवार के लिए कुछ भी कर सकता हूँ या मैं अपने परिवार को कुछ भी होने नहीं दूंगा या अपने लोगों को कुछ नहीं होने दूंगा, तो मैं हर चीज़ के लिए अपनी अथॉरिटी के लिए लड़ सकता हूँ और उसके लिए मुझे जान भी देनी पड़े तो मैं उससे पीछे नहीं हूँ। तो इनके साथ तो आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहने वाले हैं क्योंकि एक बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी को बताता है। ये कार्ड बता रहा है कि आपके जो पार्टनर होंगे अपने प्यार के लिए, अपने हक के लिए, अपने रिश्ते के लिए किसी को बीच में नहीं आने देंगे और उसमें पूरी अथॉरिटी रखेंगे, आपसे भरपूर प्यार करेंगे क्योंकि इमोशन से तो भरे हुए हैं, इमोशंस इनके अंदर बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा प्यार भरे इमोशंस हैं इनके अंदर। क्यों हैं इनके अंदर ऐसे इमोशंस? क्योंकि ये इस तरह के समय से निकले हैं जिसमें बहुत ज़्यादा पेन रहा है। चाहे ये मेल हो या फीमेल हो ये मैटर नहीं करता, आप मेल हो या फीमेल हो ये मैटर नहीं करता, लेकिन ये कार्ड बता रहा है कि आपके पार्टनर ने बहुत ज़्यादा टॉक्सिक रिलेशनशिप देखे हैं, चाहे उन्होंने अपनी आसपास देखे हों, चाहे उन्होंने खुद के साथ देखे हों या इस तरह की चीज़ों से गुजरे हों जिसमें उनका दिल बहुत टूटा हो और अपनी इन्होंने हीलिंग की हो, अपने आप को चीज़ों से निकाला हो। इस चीज़ ने ही उनकी इस भावना को मजबूत कर दिया है कि एक तो मुझे चीज़ों को लेकर आगे चलना है, यानी कि परिवार, परिवार उनके लिए बहुत मैटर करेगा। यहाँ पे ये चीज़ बहुत स्ट्रांग है कि बहुत ज़्यादा परिवार उनके लिए मैटर करने वाला है, उनके इमोशंस बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा उन उसके ऊपर कहना चाहिए कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट रहेगा परिवार का, यानी कि उनकी मेंटल स्टेटस कैसा है इसका असर उनके पारिवारिक माहौल का ज़रूर रहेगा। यानी कि आप घर में आप हैं, आपने जो परिवार का माहौल कर रखा है या जिस एनवायरनमेंट में उनको आप रख रहे हैं, इसका असर उनके दिल दिमाग पर, उनके व्यवहार पे पड़ने वाला है। क्योंकि एक पारिवारिक व्यक्ति यहाँ पे वो दिखाई दे रहे हैं जिसने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पेन झेला है और उस वजह से वो अपने परिवार को बहुत मजबूत बनाना चाहते हैं, बहुत प्रोटेक्ट करना चाहते हैं और बहुत ही स्ट्रांग अपने परिवार के साथ में उसको प्रोटेक्ट करके रखना चाहते हैं और इसी तरह की पर्सनैलिटी उनकी रहेगी। हो सकता है कुछ लोगों को वो बहुत रूड लगे, यानी कि बहुत स्ट्रांग उनकी पर्सनैलिटी यहाँ पे नज़र आ रही है कि कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है देखने में एक बार के लिए कि बहुत रूड इंसान है, बहुत घमंडी इंसान है, किसी से बात नहीं करता है, गुस्सा बहुत करता है, ये और वो बहुत कुछ लग सकता है उनके बारे में, लेकिन ऐसा नहीं है। जो आपके पर्सन होंगे वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी होंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हार्टेड होंगे, यानी कि ऊपर से कड़क और अंदर से नरम। लेकिन वो अपना दिल खोलेंगे सिर्फ आपके सामने, यानी कि जो उनके अपने हैं, जो उनको अंदर से जानते हैं, दिल से जानते हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल, वो ऐसी ही होंगी। अगर वो फीमेल भी होंगी तो वो ऐसी ही होंगी जिसने परिवार में या अपने आसपास के माहौल में या अपनी पर्सनल लाइफ में बहुत दुख देखा होगा, बहुत ज़्यादा दर्द झेला है, इसलिए वो ऐसे हो गए हैं या इसलिए वो ऐसे हो रहे हैं कि वो अपने एक परिवार चाहते हैं, यानी कि एक बहुत ही अच्छे दिल के इंसान आपके लाइफ पार्टनर यहाँ पे बनने की तरफ जा रहे हैं। और ये दिखाई दे रहा है कि बहुत ज़्यादा पेन उनको मिला है, इसलिए इस रोने वाली चीज़ से निकलकर वो ऐसे स्ट्रांग हो गए हैं कि वो अपनी चीज़ों के लिए लड़ सकते हैं, झगड़ सकते हैं, मर सकते हैं, अपनी अथॉरिटी को कहीं जाने नहीं दे सकते, अपनी चीज़ को अपने हाथ में लेंगे। लेकिन अंदर से उनका दिल इतना सॉफ्ट है कि अगर आप उनको जरा सी भी कोई बात कह देंगे ना तो शायद वो रो ही पड़े आपके सामने या मुंह उनका उतर जाए, ऐसा कुछ ना कुछ होगा। क्योंकि पर्सनैलिटी उनकी ना बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी है, बहुत स्ट्रॉन्ग सी है। और ये दिखाई भी दे रहा है यहाँ कार्ड्स के अंदर कि बहुत प्यार करने वाले इंसान होंगे, बहुत अपनेपन से चलने वाले इंसान होंगे और आपको बहुत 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 ज़्यादा अपनेपन और प्यार से लेकर ही चलेंगे वो।
तो यहाँ पे तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा क्लियर दिखाई दे रही हैं कि प्यार भरे इंसान के साथ आपका एक रिलेशन बनने जा रहा है, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग हेड वाले होंगे जिस जिसको उसकी जिसको उसकी बात से हटाना बहुत मुश्किल होगा। आप उनको अगर कुछ भी कंट्रोल करना चाहें या आप उनको अगर अपनी कोई बात मनवाना चाहें तो आप सिर्फ प्यार से मनवा सकते हैं। अगर आप झगड़ा करने पे उतारू होंगे या आप ज़बरदस्ती कोई बात मनवाना चाहेंगे तो वो नहीं मानेंगे, वो सिर्फ उसी बात से मानेंगे जिसमें प्यार होगा। झगड़े से आप उनसे कुछ नहीं करवा सकते, क्योंकि जो उन्होंने फिर कह दिया कह दिया, जो उन्होंने ठान ली वो ठान ली। फिर अगर आप कुछ कहेंगे तो उसमें झगड़ा तो हो सकता है, पर वो बात नहीं चेंज हो सकती। तो ये ज़रूर आप ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ जो आपका ये कार्ड है ये भी बता रहा है, देखिए बहुत पॉजिटिविटी है कि वो बहुत बैलेंस बना के चलेंगे इस रिलेशन में। कहीं ना कहीं ऐसा होगा कि हो सकता है थोड़ा सा अपने काम में या थोड़ा सा आ, अपने आ, किसी चीज़ के अंदर कि जिस काम को वो करते हों या अपने घर के अंदर उनको थोड़ा सा बैलेंस बनाने में दिक्कत आए या थोड़ा सा उनको जोर लगे, लेकिन वो भरपूर बैलेंस बना के चलने की कोशिश करेंगे। अपने इमोशंस को भी बहुत कंट्रोल रखने की कोशिश करेंगे, चीज़ों को बहुत पॉजिटिवली हैंडल करने की कोशिश करेंगे। अपनी तरफ से वो ऐसा कोई भी मौका नहीं जाने देंगे जिसमें उनकी तरफ से रिलेशन में एफर्ट्स ना डलें, या जब उनकी तरफ से किसी तरह के कोई मैसेज, मतलब ऐसा होगा कि अगर वो काम में भी हैं तो वो उनकी पूरी कोशिश रहेगी कि वो आपकी तरफ पूरा अटेंशन दें। अगर वो कहीं बिजी हैं तो उनकी कोशिश रहेगी आपको मैसेज भेज के हेलो हाय करें कि हाँ कैसे हो, ठीक हो भाई, मुझे भूलना नहीं, मैं यहाँ पे हूँ, मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मैं यहीं पे हूँ, मैं तुम भूल, भूली नहीं हूँ या भूला नहीं हूँ। तो वो आपको अपनी याद दिलाते रहेंगे, वो आपको लेकिन अकेला नहीं छोड़ेंगे। ये ऐसे इंसान का कार्ड नहीं है जो आपको अकेले छोड़ देता है। क्यों? क्योंकि वो दिल से बहुत अच्छे हैं, या जो मेल हो या फीमेल हो, उनका जो दिल है ना वो बहुत अच्छा है, इसलिए वो आपको कभी नहीं भूलेंगे। वो पूरी कोशिश करेंगे कि वो अपने काम में और आप में बैलेंस बना के चलें। हो सकता है इसमें थोड़े से वो उलझ जाएँ या थोड़े से वो परेशान हो जाएँ, तो आप भी कोशिश कीजिएगा कि आप उनको थोड़ा सा रिलीफ दें इस चीज़ को, क्योंकि आप तो यहाँ कार्ड में देख रहे हैं, अगर आप ये रीडिंग देख रहे हैं तो आपको तो पता ही होगा, या उस टाइम पर आप जानते ही होंगे कि वो पर्सन आपके साथ में एक बैलेंस बना के एक पॉजिटिव रिलेशन या कनेक्शन बनाकर चलने की कोशिश कर रहा है। तो थोड़ा सा रिलीफ देने में कोई दिक्कत थोड़ी ना है, दे सकते हैं, है ना। तो लेकिन लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है कि बहुत सारी ना बातें होंगी, यानी कि हो सकता है, देखिए यहाँ ना जो एक चीज़ दिखाई दे रही है, यहाँ पे जो एक चीज़ दिखाई दे रही है वो ये दिखाई दे रही है कि हो सकता है आपको ना थोड़ी सी शादी करने की जल्दी हो, क्योंकि ये कार्ड भी आपका ये बता रहा है कि आपको थोड़ी सी शादी करने की यहाँ पे ना जल्दी दिखाई दे रही है कि आप चाहते हैं कि जल्दी से ये शादी हो जाए। तो देखिए आपको क्या करना है, आपको ना बहुत बैलेंस बनाना होगा इस रिलेशन में। अब यहाँ आपकी बात करें, जो हमने कहा था कि हम ब्लॉकेजेस की बात कर रहे हैं, यहाँ हम करेंगे आपके रिलेशन में ना ब्लॉक, ये जो ब्लॉक लगेगा कि आप ना कहीं ना कहीं हड़बड़ी में सब कुछ करना चाहेंगे। आप चाहेंगे अभी इतनी बात हो गई तो चलो बस अब हो गया हमारा रिश्ता, हम प्यार में पड़ गए तो चलो अब शादी कर लेते हैं, अब हम आगे बढ़ जाते हैं। देखिए ऐसा नहीं करना है यहाँ पे आपको। अब ये दो कार्ड आ गए हैं तो मैं ले लेती हूँ। एलोननेस का कार्ड है, करेज का कार्ड है। देखिए इसमें क्या होगा ना, जैसे कि आपके ये जो पार्टनर हैं इनके साथ में आपको क्या होगा, इनके साथ ना कहीं ना कहीं आपका एक कार्मिक रिलेशन भी है। ये बहुत स्ट्रांग यहाँ पे कार्ड बता रहा है कि एक कार्मिक रिलेशन की बात कर रहा है कि पिछले जन्मों के आपके रिश्ते हैं जो कि एक कर्मा को बताते हैं, कर्म को बताते हैं, कार्मिक रिलेशन को बता रहे हैं यहाँ पे कि कहीं ना कहीं ना कार्मिक आप लोगों का रिलेशन आ गया है।
अगर आप इस तरह से जल्दबाजी करेंगे ना या आप इनके ऊपर एक प्रेशर डालेंगे तो ये ना फिर उसी अकेलेपन में चले जाएंगे, यानी कि ये फिर ना अकेले हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा ना बैलेंस बनाना है। आपके दो कार्ड यहाँ बैलेंस के आए हैं, यानी कि एक तो अपनी विल पावर आपको स्ट्रांग रखनी है और थोड़ा सा आपको अपना बैलेंस बनाना है, क्योंकि हम तो ब्लॉकेजेस की बात कर रहे हैं ना, तो ब्लॉकेजेस तो यही आएंगे आपके रिलेशन में कि आप कहीं ना कहीं चीज़ों की बहुत जल्दी होने की बात करेंगे और आपके पार्टनर कहेंगे थोड़ा रुको, थोड़ा रुको। ऐसा नहीं कि वो रिश्ता बनाना नहीं चाहेंगे आपसे, उनको थोड़ा सा समय चाहिए होगा सब चीज़ों को बैलेंस करने में, क्योंकि परिवार तो उनको चाहिए, रिश्ता भी उनको चाहिए, प्यार भी वो करेंगे, लेकिन थोड़ा सा उनको समय चाहिए होगा अपनी चीज़ों को बैलेंस करके इन चीज़ों को आगे बढ़ाने में। तो उसके लिए थोड़ा सा आपको बैलेंस बनाना ही पड़ेगा, थोड़ा सा काम रहना ही पड़ेगा, एक मिडल पाथ आपको अपनाना ही पड़ेगा। अगर आप अपने पार्टनर से किसी भी तरह की ज़बरदस्ती करेंगे तो देखो दो कार्ड यहाँ एलोन होने के आगे हैं, यानी कि कहीं ना कहीं ना वो डिप्रेशन में चले जाएंगे, कहीं ना कहीं वो परेशान हो जाएंगे या उनको लगेगा उनको बहुत प्रेशराइज किया जा रहा है। और ये कार्ड आपकी तरफ से आ रहे हैं, यानी कि अपनी चीज़ों को जो उनको खोने का दुख है या जो उनके अंदर दुख चल रहे हैं, कहीं ना कहीं आप शायद उसी पे फिंगर जो है जो है लगा देंगे या उनके जख्म को छेड़ देंगे। तो ऐसा नहीं करना है आपको। तो आपको करना क्या है यहाँ पे, तो आपको करना यही है कि आपको चीज़ों में बैलेंस बनाना है। आइए इस डिवाइन गाइडेंस से भी देख लेते हैं क्या मैसेज आ रहा है। आपको चीज़ों में बैलेंस बना के चलना है, चीज़ों को इस तरह से कंट्रोल करना है कि आपके पार्टनर पे ये रिलेशन एक बोझ ना हो के एक, एक हारमोनी में जाए, एक हारमोनी वाला रिलेशन हो, ना कि बोझ हो। देखिए अगेन आपके लिए जो डिवाइन गाइडेंस का कार्ड आया है वो आया है बैलेंस का, यानी कि देखिए आपके पार्टनर बहुत अच्छे होंगे, ऑलरेडी उनका हार्ट, हार्ट में बहुत ज़्यादा पेन यहाँ दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है कि चीज़ों को बहुत अच्छे से मैनेज करके चलना चाहते हैं या कर रहे हैं और करेंगे भी आपके साथ में, लेकिन आपकी जल्द की गई जल्दबाजी, आपको, आपके द्वारा की गई जो जल्दबाजी है ना, वो उनको परेशान कर देगी कि वो आपको ये कहेंगे कि तुम परेशान क्यों हो रहे हो, मैं इस रिश्ते को कहीं छोड़ूंगा थोड़ी ना, लेकिन ये छोड़ूंगी थोड़ी ना, और आप कहेंगे नहीं अब तुम मेरी ज़िंदगी में आ गए हो तो तुम मेरे घर में भी आ जाओ या मुझे अपने घर ले चलो। तो ये वाली चीज़ जो आप उन पर प्रेशराइज करेंगे ना, यहाँ से ये चीज़ें प्रॉब्लम करना शुरू कर देंगी और ये प्रेशर, प्रेशर उनके ऊपर बहुत ज़्यादा हावी हो जाएगा। जितना आप उनको इस चीज़ के लिए प्रेशर करेंगे ना, उतना ही वो कहीं ना कहीं भागेंगे इस चीज़ से, क्योंकि ये रिश्ता उनको भी चाहिए पर उनको अच्छे से अपने आप को इसमें कहीं ना कहीं सेटल करना होगा, कहीं ना कहीं इसमें उनको अपने आप को ना बैलेंस करना होगा। देखिए हो सकता है इसमें ना आपका पास्ट लाइफ का रिलेशन है ना आपका, देखिए पास्ट लाइफ का रिलेशन है, कार्मिक रिलेशन है, तो ये कार्ड भी बता रहा है कि ऐसा ना हो कि कहीं थोड़े से वो आपसे दूर हो जाएं इन सारी चीज़ों में, लेकिन फिर वो आपके पास में रिकंसिलेशन का कार्ड है। हो सकता है वो आपको इस चीज़ में ये कह दें कि तुम्हें बहुत जल्दी है तो तुम कहीं किसी और से शादी कर लो, या मैं नहीं कर सकता इस तरह से जिस तरह से तुम चाह रहे हो, इस तरह से इतनी जल्दबाजी में, या आप कहेंगे मेरे घर वाले इस तरह से कह रहे हैं नहीं तुम अभी करो, तो कहीं ना कहीं ना ये चीज़ उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल देगी। तो आपका कहीं ना कहीं एक बार हो सकता है बातचीत बंद हो जाए, लेकिन फिर बातचीत शुरू हो जाएगी क्योंकि रिकंसिलेशन का कार्ड है, दोबारा आपकी उनसे बातचीत शुरू हो जाएगी, चीज़ें हो जाएंगी। देखिए आपको ना उनके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, यानी कि अगर आप उनके होने को अपनी आदत बना लोगे, क्या होता है कि जब हम किसी रिलेशनशिप में होते हैं, देखिए ये बात ना समझनी बहुत ज़रूरी है, जब भी हम किसी रिलेशन को चलाते हैं तो हम उसमें एक सुपरफिशियल चीज़ें देखने लग जाते हैं, यानी कि वो चीज़ें जो कि हो भी सकती हैं, जो नहीं हो सकती। तो यहाँ पे जो चीज़ें हो सकती हैं, आपका पार्टनर अच्छा है, आपका पार्टनर परेशानी से निकल के आया है, आपका पार्टनर एक अपनी घर को, अपने अपने आप को ऐसा घर देना चाहता है जिसमें उसके परिवार को वो सब चीज़ें दे सके। ये उस इंसान का कार्ड है जो कि बहुत मेहनत से सब चीज़ें कमाता है और बहुत बहुत मेहनत से सब चीज़ों को करके आगे चलता है। कैप्रिकॉर्न पर्सन का कार्ड है ये। तो ये कार्ड यही बता रहा है कि कहीं ना कहीं चीज़ों को वो करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं चीज़ों को बैलेंस करना चाहते हैं। इसमें टॉरस और लिब्रा भी आ जाएंगे, बहुत सारी राशियाँ यहाँ पे एक्चुअली सारी ही आ गई हैं, एक एक दो को छोड़कर सारी ही आ गई हैं यहाँ पे। लेकिन राशियों से ज़्यादा यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि पर्सन चाहता क्या है। पर्सन ये चाहता है कि वो आपको पूरा पूरा ध्यान दे सके, आपको पूरा प्रोटेक्ट कर सके, आपको पूरा आराम दे सके। लेकिन ये कार्ड बता रहा है कि आप में शादी करने की जल्दबाजी है, चाहे आप मेल हैं या फीमेल, ये मैटर नहीं करता है। ये कार्ड बता रहा है कि आप शादी करेंगे, जल्दबाजी करेंगे, या आपके परिवार वाले, परिवार जो होगा, आपकी फैमिली आपको फोर्स करेगी जल्दी शादी करो, जल्दी शादी करो। ये चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट करेगी आप लोगों के रिलेशन के बीच में। कहीं ना कहीं उनका दिल अच्छा है, आप, आपको पूरी एक अच्छी लाइफ देना चाहते हैं, आपकी सब चीज़ों को बैलेंस बनाकर चल करने की चलने की कोशिश भी करेंगे। लेकिन आपके द्वारा की गई जल्दबाजी देखिए उनको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, क्योंकि हो सकता है इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा प्रेशर वो आपका झेल ना पाए, है ना। तो ये कार्ड बता रहा है आपकी बैलेंस की बात कर रहा है। यहाँ पे ये कार्ड बता रहा है कि इस प्रेशर से कहीं ना कहीं वो, यहाँ पे आपकी बात नहीं कर रहे कि आप परेशान हो जाएंगे, यहाँ वो परेशान हो जाएंगे, कहीं ना कहीं खुद को अकेला समझने लग जाएंगे। उनको ये लगेगा कि उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। तो आपको बीच बीच में क्या करना है, आपको बीच बीच में यही करना है कि अपने पार्टनर को थोड़े समय के लिए आपको ना शांत छोड़ देना है, बार बार उसको आपको पोक नहीं करना है, यानी कि बार बार छेड़ना नहीं है, बार बार उसे टच करके नहीं पूछना तुम ठीक हो कि नहीं, तुम ठीक, वो ठीक हैं, आप उनको ठीक रहने देंगे तो वो ठीक रहेंगे। तो इसके लिए क्या, क्योंकि देखिए इसमें बुरा मानने की कोई बात नहीं है, हम यहाँ पे ब्लॉकेजेस की बात कर रहे हैं कि क्या ब्लॉकेजेस लग सकते हैं और हमें वो नहीं लगाने, हमें रिश्ते को अच्छे से चलाना है ना। तो हम इसके इस चीज़ को देख रहे हैं कि हम क्या क्या कर सकते हैं। एक करेज की ज़रूरत होगी, एक विल पावर की ज़रूरत होगी आपको शांत रहने के लिए, एक बैलेंस। ये दो कार्ड आपके बैलेंस के आए हैं यहाँ पे। ये कार्ड भी बता रहा है कि बहुत ज़्यादा तभी कोई मिट्टी से देखिए बहुत पेशेंस की नीड की बात करता है ये। मिट्टी से तभी तो कोई फल, कोई जो पेड़ निकलता है, कोई फल फूल निकलता है, वो कब निकलता है? जब आप उसे पेशेंस के साथ में बीज बोते हैं, पानी डालते हैं, खाद डालते हैं, तब जाके उसमें इंतज़ार करते हैं, तब जाके पंद्रह बीस दिन के बाद, महीने भर के बाद कुछ निकलता है ना। आप अगर इंस्टेंटली कुछ चाहेंगे तो वो कैसे होगा? ये इंस्टेंट की बात कर, ये भी मैरिज की बात कर रहा है कार्ड, ये भी मैरिज की बात कर रहा है। तो मैरिज के लिए फोर्स नहीं कीजिए, कहीं ना कहीं ना वो फिर उन्हें ये लगेगा कि आप उनको उनको फोर्स कर रहे हैं या आप यही चीज़ के लिए उनकी लाइफ में आए कि बस मैरिज कर लो और आपको उनकी भावनाओं से कोई मतलब नहीं। तो यहाँ पे उनको ऐसा लगने लग जाएगा, तो ऐसा तो नहीं करना है। तो कहीं ना कहीं ये है कि आप उनके साथ में रिलेशन रखिए और चीज़ें कीजिए, लेकिन इतनी इफेक्टेड नहीं हुई उन चीज़ों से जिससे कि वो आपके ऊपर कोई फ़र्क पड़े या कोई असर पड़े। आप अपनी लाइफ में अपने आप को मैनेज करके चलिए, वो अपनी लाइफ में अपने आप को मैनेज करके चलेंगे।
दो लोगों के मिलने की बात है यहाँ पे, दो लोग एक अच्छा रिलेशन कैसे बना सकते हैं, यहाँ उसकी बात है। जब आप किसी पार्टनर को अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं तो आपको उस पर काम भी करना पड़ेगा। यहाँ देखिए जो बहुत, जो मैं आपसे ऑलरेडी बोल रही थी कि एक बैलेंस बना के चलना पड़ेगा। डिवाइन गाइडेंस का कार्ड भी आपका बैलेंस का ही आया है, ये कार्ड भी यही बता रहा है कि बैलेंस बना के आपको इस रिलेशन में चलना होगा। एक बहुत अच्छा लाइफ पार्टनर अपनी लाइफ में ला सकते हैं अगर आप बैलेंस बना के चलते हैं तो, और सब चीज़ों को एक पेशेंस के साथ आप डील करते हैं तो देखिए सब चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी होंगी, क्योंकि आपकी लाइफ में जो लाइफ पार्टनर आने वाला है, जो सपने आपके पूरे कर सकता है या कर सकती हैं, वो ये लाइफ पार्टनर बिल्कुल हो सकते हैं। उनको थोड़े से एक्स्ट्रा केयर और प्यार की ज़रूरत है, क्योंकि ऑलरेडी वो बहुत ज़्यादा पेन से निकल के आए हैं, तो पेन लिए हुए इंसान को हमें और पेन नहीं देना है। बाकी तो देखिए चॉइसेस आपकी हैं, मैं यही प्रेयर करूंगी कि आप अपनी लाइफ में अच्छी चॉइसेस करें और ये जो भी लाइफ पार्टनर आपकी लाइफ में आए बहुत सारी हैप्पीनेस और खुशियाँ लेके आएँ और आपका रिलेशन बहुत बहुत खुशियों से भरा हो। तो आपको क्या करना है, आप इस रीडिंग को कीजिए क्लेम, यानी कि आप लिखिए कमेंट बॉक्स में येस और अपना पाइल बताइएगा। देखिए पार्टिसिपेट हमेशा करना चाहिए, आपके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है ना, तो मुझे भी पता होना चाहिए आपने कौन सी पाइल चुनी या आप क्या महसूस करते हैं इस बारे में। और अगर आप एक कमेंट करने से भी पीछे हटते हैं कि नहीं हमने सुन लिया है बस, लेकिन ना हम लाइक करेंगे ना हम कमेंट करेंगे, बस हमारा काम हो गया, नहीं ऐसे नहीं होता। अपने अपने आप को हमेशा सामने दर्शाना चाहिए, यानी कि जब आप दिखेंगे तभी तो आपके बारे में किसी को पता चलेगा ना। जब आप सिर्फ एक छुप के बैठ जाते हैं, जब हम छुप के बैठ जाते हैं तो हम अपनी एनर्जीज़ को क्लोज़ कर लेते हैं। तो अगर लाइफ में किसी किसी ने आना भी होगा तो हम तो उसके लिए वेलकमिंग नहीं है, तो वेलकमिंग होने के लिए हमें दिखना पड़ता है। तो दिखाइए अपने आप को, बताइए कि आप इस चैनल पर आते हैं या आए हैं। नए आए हैं तो भी welcome है, पहले से जुड़े हैं तो, तो बहुत ही मोस्ट welcome है आप लोगों का। जरूर कमेंट करके इस रीडिंग को कीजिए क्लेम। अपनी लाइफ में एक सुंदर सा अच्छा सा लाइफ पार्टनर आप बैलेंस स्टेट के अंदर आप अचीव कीजिए और भगवान आपको बहुत बहुत खुश रखे आपके लाइफ पार्टनर के साथ। रीडिंग पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपकी रीडिंग कैसे लगी। Thank you so very much, God bless you. Welcome pile two. आइए देख लेते हैं जिन्होंने भी येलो कार्ड चुना था उनके लिए क्या मैसेजेस आ रहे हैं, किस किस तरह के होंगे उनके पार्टनर, क्या चीज़ें उनको ठीक करनी चाहिए, किस तरह के होंगे ब्लॉकेजेस, किस तरह से उन चीज़ों को हील किया जा सकता है। तो यहाँ पे ये कार्ड बता रहा है, टू ऑफ कॉइन्स का कार्ड आया है। तो ये कार्ड देखिए यही बता रहा है कि कुछ ना कुछ कैरियर से रिलेटेड मैसेज आ रहा है कि आपके पार्टनर इस वक्त हो सकता है अपने किसी कैरियर की उलझन में उलझे हुए हों, चीज़ों को लेके चलना चाहते हों, किसी ना किसी तरह की बातों को हील करना चाहते हो, यानी कि कहीं ना कहीं उनका माइंड डाइवर्ट इस तरफ तो चल रहा है, इस तरफ तो यही फिलहाल लग रहा है। साथ ही साथ द सन का कार्ड आया है। देखिए बहुत हो सकता है कि आने वाली जो गर्मियां हैं उनमें उनके आसपास अपने अपने पार्टनर से मिलें या आपके पार्टनर आपको मिलें। कोई ना कोई गर्मी वाली या तो जगह हो सकती है, या गर्मियों का सीज़न हो सकता है, इस तरह का दिखाई यहाँ पे दे रहा है। द सन का कार्ड आया है तो द सन का कार्ड तो यही बताता है कि गर्मियों की बात करता है, गर्मियों के सीज़न की बात करता है। आपका कार्ड साथ में ये भी बता रहा है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा इमोशनली अपने आप को बैलेंस करने की कहीं ना कहीं इस वक्त हो सकता है ट्राई कर रहे हों या कर रहे हों।
आप अपने पार्टनर से जब भी मिलेंगे तो आपके पार्टनर अपने अपनी चीज़ों में शायद थोड़े से उलझे हुए होंगे, अपने कैरियर को थोड़ा सा संवार रहे होंगे। हो सकता है किसी तरह के दो कैरियर की बात कर रहा है यहाँ पे, हो सकता है आ, किसी तरह की आ, किसी ब्रोकिंग के काम में हो, किसी मैनेजर के काम में हो, किसी इस तरह के काम में हो जिसमें दो तरह के उनको काम करने पड़ते हों या किन्हीं दो जगह पे वो काम कर रहे हों, कुछ इस तरह की चीज़ में दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर ना दो कामों में उलझे हुए होंगे और उनकी भागदौड़ भी ज़्यादा होगी और बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा उनकी भागदौड़ रहती होगी, यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है। लेकिन चीज़ों को अच्छे से बैलेंस वो कर लेते होंगे, यानी कि दो चीज़ों को बैलेंस कैसे करना है ये वो अच्छे से जानते हैं, चीज़ों को हैंडल करना उनको बहुत अच्छे से आता है क्योंकि कहीं ना कहीं गॉड गिफ्टेड हैं, गॉड के उनके ऊपर ब्लेसिंग्स हैं, चीज़ों को वो हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। जब जब तक वो आपको मिलेंगे, अगर इस टाइम वो कोशिश कर भी रहे हैं, जिस टाइम भी वो आपको मिलेंगे तो बहुत समय ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि वो अपनी चीज़ों को बैलेंस कहीं ना कहीं कर चुके होंगे, एक बैलेंस स्टेट में चल रहे होंगे और आपके जो पार्टनर हैं आपके साथ एक बंधन चाहते हैं, यानी कि प्यार चाहते हैं, एक इमोशंस चाहते हैं, एक ऐसा जन्म जन्म का बंधन चाहते हैं जो कि जो कि शायद किसी के पास नहीं होता। कुछ इस तरह की यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशन चाहते हैं, बहुत प्यार चाहते हैं अपने रिश्ते के अंदर, चीज़ों को बहुत अपने मतलब कंट्रोल में करना चाहते हैं, यानी कि वो चाहते हैं कि जब उनका पार्टनर उनकी लाइफ में आए तो वो जिस जो ज़िंदगी उन्होंने अब तक नहीं जी है वो बहुत अच्छे से जिए, उन चीज़ों को बहुत अच्छे से लेके चलें, अपने पार्टनर के लिए वो सब कुछ करें, अपने पार्टनर के साथ साथ रहें, अपने पार्टनर को अपने साथ साथ रहें, साथ साथ रखें और अपने पार्टनर के साथ रहें, यानी कि बहुत क्लोज कनेक्शन वो चाहते हैं अपने पार्टनर के साथ में कि एक क्लोज कनेक्शन उनका बने, हार्ट टू हार्ट कनेक्शन उनका बने और हमेशा एक वो टच में रहें उनके साथ में, एक टच चाहते हैं वो उनसे कि एक टच में रहें, उनकी जानकारी उनको हो। ऐसे भी आपके पार्टनर रहेंगे कि आपकी जानकारी उनको हो, उनकी जानकारी आपको, आप क्या कर रहे हैं, क्या खाया है, क्या पिया है, कहाँ गए हैं। थोड़ा सा पॉजिटिव यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं कि थोड़े से पॉजिटिव वो हो सकते हैं, आपकी तरफ ध्यान रखने वाले हो सकते हैं। आप मेल हैं या फीमेल कोई मैटर नहीं करता, फीमेल भी होंगी तो वो ऐसी होंगी कि थोड़ी सी पॉजिटिव होंगी, आपकी तरफ ध्यान रखती होंगी या वो रखें, या आपकी तरफ बहुत ज़्यादा उनका अटेंशन है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड होंगे वो आपसे, इनकी बहुत ज़्यादा आकर्षित होंगे आपकी तरफ, जैसे आपने उनका मन मोह लिया इस तरह से उनका होगा, इसलिए उनका हमेशा ध्यान आपके ऊपर ही रहेगा और आपसे शायद कहीं उनका ध्यान भटकेगा नहीं। कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बहुत बहुत ज़्यादा आपके साथ एक ना रिलेशन बनाने की उनकी इच्छा होगी कि इस इंसान के साथ ही मेरा रिश्ता होना चाहिए, ये इंसान ही मेरे जीवन में होना चाहिए, इसके सिवा मेरी लाइफ में कोई होना ही नहीं चाहिए। इस तरह का ना कोई यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग एक ना अट्रैक्शन, एक वाइब्स दिखाई दे रही है यहाँ पे कि कुछ इस कुछ ना कुछ इस तरह का होगा। और हो सकता है कई बार आप उनकी इस चीज़ से इरिटेट भी हो जाएं कि क्या हर टाइम तुम मेरे पीछे लगे रहते हो या लगी रहती हो, थोड़ी देर के लिए मुझे अकेला छोड़ दो। लेकिन एक्चुअली में लोग चाहते यही हैं कि लोग उनको अटेंशन दें, तो आपके पार्टनर शायद आपको ओवर अटेंशन दे देंगे, इससे थोड़ा शायद आप इरिटेट हो सकते हैं इस चीज़ से, शायद थोड़ा सा यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
कहीं ना कहीं ना आप आपका भी ये दिखाई दे रहा है कि आप भी अपने अपने फोकस को आप भी कहीं ना कहीं क्लियर करना चाहते हैं। कुछ चीज़ों को लेके ना आप भी बहुत ज़्यादा परेशान यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं कि चल रहे हैं। आप भी चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ में ना सेटल हो जाएं या चीज़ों को आप बैलेंस कर लें, लाइफ में चीज़ें बैलेंस हो जाएं, या आप बहुत ज़्यादा शायद जिम्मेदारियाँ उठाते उठाते थक गए हैं। आप चाहते हैं कि आपके साथ आके कोई जिम्मेवारियाँ उठाए। जिम्मेदारियाँ इस तरह की नहीं कि कोई आपका कोई फाइनेंशियल बर्डन शेयर कर रहा है। आप आप मतलब कहीं ना कहीं ना बहुत अकेलापन महसूस करते हैं अपने दिल में। आपको ऐसा लगता है कि सब चीज़ें ना आपके ऊपर ही पड़ गई हैं, आपको ही करनी पड़ती हैं, आपको ही सब चीज़ें हैंडल करनी पड़ती हैं, आपको ही सबकी सुननी पड़ती है, आपको ही सेक्रीफाइस करना पड़ता है। सब चीज़ें घूम फिर के आप पे ही आ जाती हैं। कहीं ना कहीं ना बहुत ज़्यादा प्रेशर यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपके ऊपर ही प्रेशर हो गया। लेकिन क्यों हो रहा है? क्योंकि कहीं ना कहीं ना फोकस गड़बड़ा गया है आपका। इतना ज़्यादा प्रेशर आपके ऊपर कर दिया गया है या हालातों की वजह से आपके ऊपर आ गया है कि आपका जो फोकस है वो कहीं ना कहीं ना डगमग सा हो गया है, चीज़ें उस तरह से नहीं हो रही हैं। तो आप भी अपनी लाइफ को अब सेटल करके अपने पार्टनर के साथ में ये चाहते हैं कि आपका जो फोकस है वो क्लियर हो जाए और आपका जो बर्डन है वो शेयर हो जाए। ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत जल्दी ये ना शेयर हो भी जाएगा, यानी कि ऐसा लग रहा है यहाँ पे कि आने वाले बस कुछ समय के अंदर ही आपकी लाइफ में कोई ना कोई पार्टनर ऐसा आ सकता है जिससे कि आप अपनी चीज़ें शेयर करेंगे, अपनी बातें शेयर करेंगे। देखिए आपको आपके जो पार्टनर होंगे ना बहुत अच्छे होंगे। आपके पार्टनर क्यों होंगे अच्छे? क्योंकि कहीं ना कहीं ना ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर के आएंगे आपके पार्टनर। बहुत हो सकता है जब वो आपको मिले उनके अंदर कोई बैड हैबिट हो, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, और आपको वो चीज़ बुरी नहीं लगेगी। क्यों नहीं लगेगी? क्योंकि आप कहीं ना कहीं उनके हालात या उनके हाल जानते होंगे। हो सकता है उन उनको गुस्से में बोलने की आदत हो, हो सकता है जल्दी ओवर रिएक्ट करने की आदत हो, लेकिन कहीं ना कहीं ना डेथ का कार्ड है तो ट्रांसफॉर्मेशन की बात करता है। तो वो ना एक स्पिरिचुअल अवेकनिंग पे चल रहे हैं, अपने आप को ना बदल रहे हैं, यानी कि जो भी उनकी लाइफ में पीछे होता आया है। हो सकता है कि वो एक डिसफंक्शनल फैमिली से आते हों, डिसफंक्शनल फैमिली जिसमें कि रिलेशनशिप को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, हो सकता है बच्चों पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता, हो सकता है उनके आसपास का माहौल ऐसा हो जिसमें उस तरह की चीज़ें ना होती हों। तो कहीं ना कहीं ना, और हो सकता है उनको लोगों ने बहुत धोखा दिया हो, बहुत सारे लोगों ने उनका यूज़ किया हो, उनके इमोशन से खेला हो। तो एक ना एक कहीं ना कहीं ट्रांसफॉर्मेशनल फेज से गुजर रहे हैं यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अपनी चीज़ों को चेंज करना चाहते हैं, अपनी चीज़ों को बदलना चाहते हैं और बदल रहे हैं। तो आप उनको कहीं ना कहीं, हो सकता है ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कि आपको जब वो मिलें, यानी कि जब आपको वो दिखाई दें तो वो जैसे आपको हो सकता है कोई दूसरी बार वो मिले, क्योंकि उनकी पर्सनैलिटी यहाँ पे चेंज होती दिखाई दे रही है और आप वो चेंज देखोगे। यानी कि हो सकता है कभी वो आपके पहले सामने पड़े हों और अब दोबारा सामने पड़े तो आप सोचो कि ये इंसान ऐसा था और ऐसा हो गया, ये तो बहुत कमाल की बात है, किस तरह से हो सकता है। कहीं ना कहीं ना कर्मठ व्यक्ति का कार्ड है, यानी कि ये जो इंसान कहीं ना कहीं लाइफ में अपनी चीज़ों को लेके चल रहा था या परेशान हो रहा था, उसकी चीज़ें अब बदलनी शुरू हो गई। यानी कि वो कहीं ना कहीं अपने आप पे बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक ऐसे इंसान का कार्ड है जो कि अपनी, जो कि मेहनत करने के लिए कुछ भी करता है, किसी भी लेवल तक जाता है, अपनी, अपना, अपनी पूरी मेहनत झोंक देता है, अपने काम को संभाल के करता है, लोगों को गाइड भी करता है, लोगों से गाइड भी होता है, एक टीम वर्क में काम करता है, किसी लीडर की बात करता है, एक लीडरशिप टाइप वाला व्यक्ति जो कि लोगों को गाइड करता है। तो आपके जो ये पर्सन होंगे ना, बहुत बहुत ही हार्ड वर्क करने वाले इंसान होंगे, जो चीज़ों को बहुत अच्छे से करने का सोचता है या करता है। कोई टीचर या प्रोफेसर भी हो सकते हैं, इस तरह के हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि यही हों, टीचर या प्रोफेसर ही हों, लेकिन ऐसे हो सकते हैं जो लोगों को पढ़ाते हों या लोगों को कुछ सिखाते हों। हो सकता है कोई कोचिंग सेंटर हो इनका, हो सकता है ये कहीं लोगों को कोई स्पीच देते हों, किसी तरह के लोगों को कोई मोटिवेशनल चीज़ें सिखाते हों। तो यहाँ पे ना एक ट्रांसफॉर्मेशन के दौर से गुजरते हुए दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे ये। और कहीं ना कहीं ये भी दिखाई दे रहा है कि बहुत ज़्यादा इनकी जो एनर्जी है वो ना ट्रांसफॉर्म हुई है, यानी कि बदली है। इन्होंने अपने आप पे बहुत काम किया है और इस चीज़ में यहाँ तक आने में इनको ना बहुत मेहनत लगी है। कहीं ना कहीं ना ये बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पे कार्ड बता रहा है कि इस इस लेवल तक आने में इनको बहुत मेहनत लगी है। देखिए, आपके रिलेशन के अंदर जब भी आपका लोगों का रिलेशन बनेगा ना, एक पॉजिटिव एक पॉजिटिव वे में तो बनेगा, लेकिन साथ ही साथ ये रहेगा कि आप लोग ना एक दूसरे को ऐसा रहेगा कि एक दूसरे को सिखाओगे, यानी कि सिखाओगे कैसे कि ये ना सत्य की खोज का कार्ड है, यानी कि जब आप लोग एक दूसरे के साथ जुड़ोगे तो आप लोग देखोगे ये एक पॉजिटिव बात होगी, आप दुनिया की सच्चाई देखोगे, आप लोगों के असली रूप देखोगे। यानी कि जब आप लोगों का रिश्ता जुड़ेगा तो बहुत सारे लोगों के चेहरे पे जो पर्दे पड़े होंगे ना वो उतर जाएंगे। यानी कि जब आप लोगों को ये रिश्ता बनाना होगा या बना के चल रहे होंगे तो बहुत सारे लोग शायद जो आपके अकेलेपन से खुश हैं या वो चाहते हैं आप अकेले रहो या उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप अकेले हैं या नहीं हैं, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा दुखी होने वाले हैं और ये सच आप लोग देखेंगे। और ये बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ मैसेज आ रहा है। और हो सकता है जिस वक्त आप अपने पार्टनर से मिले आप भी दिल से बहुत अकेले हों इस वक्त में, या उस वक्त भी आप बहुत अकेलापन महसूस कर रहे हो, आपको लग रहा है आपकी लाइफ में कोई नहीं है, किसी तरह का कोई सुनने वाला नहीं है, कोई कहने वाला नहीं है। तो यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके जो पार्टनर होंगे ना, आपके सामने वो कई लोगों की सच्चाइयाँ खोलेंगे और आप उनके सामने कई कई लोगों की सच्चाइयाँ खोलेंगे। जब ये समय आएगा ना तो आप लोग अब जो आप दोनों होगी तो जब ये कनेक्शन बनेगा ना तो आप लोग बहुत लोगों से दूर हो जाओगे। और ऐसा होता भी है, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं आप आप लोगों के सामने, उनके सामने भी अपने लोगों की, अपने दोस्तों की, अपने परिवार की और लोगों की या सिचुएशन की सच्चाइयाँ खुलेंगी। आपके सामने भी ऐसा होगा कि बहुत सारी चीज़ों से पर्दा उठ जाएगा। ये एक पॉजिटिव आप लोगों के रिलेशन में बात होगी कि आप लोग अपने आसपास के उन लोगों को पहचान पाओगे जो आपके हितैषी बनने का दावा करते थे, आपके वेलविशर होने का दावा करते थे, आपके दोस्त होने का दावा करते थे, लेकिन आपको पता ही नहीं था कि इन रियल वो उन लोगों के फेस पे कोई मास्क चढ़ा है या वो लोग असली हैं। देखिए, ये तो इस चीज़ के अंदर ना दिखाई दे रहा है बहुत स्ट्रांगली।
ठीक है। साथ ही साथ देखिए आप लोगों को क्या करना होगा, आप लोगों को ना बहुत खुल के बात करनी होगी, वरना कहीं ना कहीं यही ब्लॉकेज बन जाएगी। जब आप लोगों के सामने कोई सिचुएशन आए तो आप लोगों को अपना हार्ट बहुत क्लियरली शेयर करना है, आप लोगों को एक दूसरे को अपने दिल की बात बतानी है। जो हम ब्लॉकेजेस की बात कर रहे थे वो यही ब्लॉकेजेस आप लोगों के रिलेशन में रखेंगे। अगर आप लोग अपने दिल को खोल के शेयर अच्छे से नहीं करोगे, अच्छे से अपने रिलेशनशिप में आप लोग बातें नहीं करोगे, तो उससे होगा क्या, उससे ये होगा कि कहीं ना कहीं हार्ट शेयर नहीं होगा, चीज़ें शेयर नहीं होंगी और आप लोग ना कहीं ना कहीं अपनी दिल की बात एक दूसरे को नहीं बताओगे या खुल के बातें नहीं करोगे, तो उससे प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है। साथ ही साथ देखिए आपका रिलेशन है तो बहुत अच्छा रिलेशन, लेकिन आप लोगों को अपने रिलेशन में जो चीज़ ध्यान रखनी है या जिन चीज़ों पे काम करना है कि बहुत ना हाई एनर्जी से कुछ नहीं करना, यानी कि आपको आपका जो रिलेशन है देखिए उसमें ना एक हाई एनर्जी की बात कर रहा है, यानी कि एनर्जी बड़ी हाई रहेगी। तो आप जब इस रिलेशन में, जब भी इस रिलेशन में आप आते हैं, सोलमेट का, सोलमेट रिलेशनशिप की बात करता है ये कार्ड, तो देखिए जब भी आप इस रिलेशनशिप में आएंगे, जब भी आते हैं, तो आपको करना क्या है, आपको यही करना है कि आपको अपने पार्टनर के साथ में एक बैलेंस एनर्जी में रहना है, चीज़ों को बैलेंस करके रखना है, कंजूसी नहीं दिखानी है। आप लोगों, आप लोगों के जो रिलेशन में ये दिखाई दे रहा है कि कंजूसी नहीं दिखानी, तो कंजूसी कहाँ होती है? कंजूसी ये होती है कि आप अपने दिल की बातें शेयर नहीं करें, आप अपने मन की बातें शेयर नहीं करें, एक दूसरे से जुड़ के नहीं रहें। देखिए शेयरिंग का ही कार्ड आ गया है ये आपका, तो ये कार्ड यही बता रहा है कि शेयरिंग कीजिए, यानी कि अपने दिल के अंदर जो कुछ भी चल रहा है उसको शेयर कीजिए, और आप लोगों को यही करना चाहिए। और ये जो भी फीमेल होगी तो उसके लिए करना ये बहुत ज़रूरी है, यानी कि अगर आपकी पार्टनर फीमेल है तो आप उनसे शेयर कीजिए और उनको भी आपसे करना चाहिए। ये बात आप उनसे ज़रूर कीजिएगा और उनको बोल दीजिएगा कि शेयर करना तुम्हारे दिल में जो कुछ भी बात हो। और अगर आप फीमेल हैं और आप देख रही हैं तो आपको भी अपने पार्टनर से सारी बात शेयर करनी चाहिए, कोई भी बात आपको दिल में नहीं रखनी चाहिए। ये, ये क्वीन का कार्ड है, यानी कि सब चीज़ें अच्छी होती दिखाई दे रही हैं, लेकिन एक बैलेंस स्टेट में ही आपको करनी होंगी। अगर आप बैलेंस बना के नहीं करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों के रिलेशन में प्रॉब्लम होगी। अगर एक बैलेंस बना के चलेंगे, सब चीज़ें आपस में शेयर करेंगे, तो चीज़ें आगे ग्रोथ करेंगी। ये ग्रोथ का कार्ड है, ये कार्ड बता रहा है कि कहीं ना कहीं ग्रोथ होगी, लेकिन वो ग्रोथ तभी होगी जब उस पर आप लोग काम करेंगे या उन चीज़ों को लेके आगे चलेंगे, तभी वो ग्रोथ हो पाएगी। ग्रोथ तभी होने वाली है। तो देखिए हार्ट तो शेयर करना ही पड़ेगा, रिलेशन में रहेंगे तो हार्ट नहीं शेयर करेंगे तो कैसे होगा। इंटेंसिटी बहुत हाई रहेगी आप लोगों के रिलेशन की, यानी कि ये जो भी आपका जब भी रिलेशन बनेगा, ये कार्ड बता रहा है कि ना आकर्षण बहुत स्ट्रांग होगा, आप लोग एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट बहुत स्ट्रांगली होंगे और चीज़ें बहुत ज़्यादा आप लोगों के रिलेशन में ना एकदम से होंगी। तो आपको क्या करना है, जब भी आप लोगों के रिलेशन में इस तरह की बात हो, और यहाँ पे ना एक देखिए कुछ लोगों के साथ ये चीज़ रेजोनेट कर सकती है, कुछ के साथ नहीं कर सकती, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि अब जैसे मैंने अभी पहले भी कहा कि आप इस इंसान से पहले मिले हुए हों और ये इंसान जब आपके सामने अब दोबारा आए तो आप इसको पहचान ना सकें या आपको लगे अरे ये तो कैसा था और ये कैसा हो गया, कैसी थी या कैसे हो गई।
ये कुछ ना कुछ ना यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि ये एक ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं, एक बदलाव के दौर से गुजर रहे हैं, तो इनका जो बदला हुआ रूप है ना आपको इनकी तरफ खींच डालेगा। तो ऐसा यहाँ पे ना दिखाई दे रहा है बहुत स्ट्रांगली। और ये कार्ड भी यही बता रहा है, जब आपके पास से कोई इंसान आता है लेकिन ये आपके आपके फ्यूचर को अच्छा करता है, यानी कि कोई ना कोई ऐसा इंसान आपके माइंड में बहुत ज़्यादा इस वक्त हो सकता है आपके माइंड में कोई आ, कोई नाम भी आ गया हो, किसी का चेहरा भी आ गया हो। केमिस्ट्री की बात कर रहा है आपका कार्ड, जो आप लोगों के लिए डिवाइन गाइडेंस आ रही है वो ये बता रही है कि बहुत स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक अट्रैक्शन की बात कर रहा है। मैंने भी आपको बोला कि अट्रैक्शन का कार्ड, अट्रैक्शन लग रहा है और वही कार्ड भी आ गया। देखिए ये कार्ड भी मैंने आपसे कहा था कि ब्लॉकेजेस की बात कर रहा है, अगेन वही कार्ड आ गए। तो आपको अपनी डिवाइन गाइडेंस देखिए सुननी चाहिए और उसको मानना चाहिए कि जब आपके रिलेशन बने तो आपको क्या चीज़ें नहीं करनी है। इतना सुंदर रिलेशन है, इतना प्यारा रिलेशन है, इतने सुंदर कार्ड आए हैं, तो थोड़ा सा उसमें अगर एफर्ट डालना पड़ता है तो बुराई क्या है ना, बुराई तो कुछ नहीं है। और रिश्ता ये तो आपको पता है कि ऐसा होगा, है ना, क्योंकि आप रीडिंग सुन रहे हैं, दूसरे ने तो रीडिंग हो सकता है सुनी हो, कोइंसिडेंस हो तो सुन ली हो, लेकिन अगर ना सुनी हो तो उनको तो नहीं पता कि क्या क्या हो सकता है। आप तो अवेयर हैं, तो आपको क्या करना है, आपको काम करना है उस पर, तो काम आपको ज़रूर करना चाहिए। अपने ऊपर काम करने में देखिए कोई बुराई भी नहीं है। अगर अपने ऊपर हम काम करते हैं तो अपनी चीज़ों को हम हील कर पाते हैं, ठीक कर पाते हैं, है ना। अब अगेन आप लोगों का देखिए जो कार्ड आ रहा है, एक मिनट मैं इसको दोबारा शफल कर लेती हूँ, कार्ड आपस में जुड़ गए थे। तो देखिए इससे ये एक फीलिंग तो मुझे आ रही है कि एक ना बहुत जुड़ाव आप लोगों के अंदर बहुत होगा। ये कार्ड आपके जो आ रहे हैं ना इस तरह की, ये बता रहा है कि बहुत जुड़ाव आपका होगा। ट्रस्ट की बात कर रहा है। देखिए आपकी जो सिचुएशन है तो आपको फेथ करना होगा अपने रिलेशन में, फेथ की या ट्रस्ट की बात कर रहा है आपका कार्ड। आपको अपने रिश्ते पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट रख के चलना होगा, बहुत फेथ रखना होगा। एक केमिस्ट्री है ना, केमिस्ट्री देखिए जब होती है तो चीज़ें क्या होती हैं, हम लोग ना अलग अलग भागने लग जाते हैं। जब रिलेशन की इंटेंसिटी हाई होती है तो हम लोग दूर दूर भागने लग जाते हैं, अलग अलग भागने लग जाते हैं। तो आपको लड़ना नहीं है अपने पार्टनर से। देखिए हमने अभी जब शुरुआत की थी रीडिंग की तो हमने यही बात की थी ना कि हम अपने आपके अंदर जो ब्लॉकेजेस होंगे हम उसके बारे में बात करेंगे, है ना। तो बुरा नहीं मानना है, अपने जो ब्लॉकेजेस हैं उन पर काम करना है। तो इंटेंसिटी हाई होने से क्या होता है कि हम बहुत ज़्यादा उम्मीद करने लग जाते हैं, हम अपनी कमियों पे काम नहीं करते हैं। तो थोड़ी सी अपनी कमियों पे काम कर लेना है, ट्रस्ट रखना है, केमिस्ट्री बना के रखनी है, अपने पार्टनर को थोड़ा सा समझने की कोशिश करनी है, क्योंकि वो भी चीज़ों में बैलेंस बनाकर ही आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे और बढ़ना चाहते हैं। अपने पार्टनर के साथ एक अच्छा रिलेशन रखना चाहते हैं। उनमें कोई देखिए गलतियाँ या बुराइयाँ तो सभी में होती हैं, आप में नहीं है ऐसा नहीं है, उनमें होंगी ऐसा नहीं, ऐसा तो नहीं होता ना कि किसी में कोई कमी नहीं होती। जब हम किसी के साथ चौबीस घंटे रहते हैं तो उसके बाद ही हमें पता चलने लगता है कि इस इंसान में वास्तव में इसकी छोटी छोटी आदतों में क्या कमियाँ हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं, है ना। तो हम में भी होती हैं, तो इसलिए थोड़ी सी तो हमें कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट करना पड़ता है। लेकिन जो बड़ी चीज़ें हैं वो बड़ी चीज़ें क्या हैं, उन बड़ी चीज़ों को तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ना।
देखिए फ्रेंडशिप की बात कर रहा है, यहाँ केमिस्ट्री की बात कर रहा है, यहाँ फ्रेंडशिप की बात कर रहा है, ये कार्ड भी फ्रेंडशिप की बात करता है। तो क्या चीज़ है, हो सकता है आपके कोई पुराने फ्रेंड हो, ठीक है, ये भी यहाँ पे हो सकता दिखाई दे रहा है। और <clears throat> सॉरी, यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि ना फ्रेंडशिप का मतलब क्या हुआ यहाँ पे। देखिए पहले किसी का लवर बनने से ज़्यादा, हस्बैंड या वाइफ बनने से ज़्यादा किसी का दोस्त बनना ज़रूरी है। जब आप किसी को दोस्ती के लेवल पे समझते हो तो आप उसके एक अच्छे लाइफ पार्टनर सिद्ध हो सकते हो। आप हो सकते हो, वो हो सकते हैं। एक अच्छे लाइफ पार्टनर आप कैसे बन सकते हो? जब आपका उस पार्टनर के साथ एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग होती है, एक अच्छी समझ होती है, है ना, तभी तो हम किसी इंसान के अच्छे लाइफ पार्टनर हम बन सकते हैं जब उसको दोस्ती के लेवल पे जानते हैं। तो पहले आप उनको अच्छे से समझ लीजिए और हमेशा एक दोस्त पहले बन के रहिए। देखिए जैसे ये कार्ड भी आपका शेयरिंग की बात करता है, कौन लोग शेयर करते हैं, तो दोस्त लोग शेयर करते हैं ना आपस में। उसी तरह से एक ना फेथ बना के रखना है, एक प्यार बना के रखना है, एक शेयरिंग करके चलनी है चीज़ों में बातचीत। जैसे ये कार्ड भी शेयरिंग की बात कर रहा है, तो अपने नोट्स बना लीजिएगा इसके लिए कि क्या करना है क्या नहीं करना है। सभी रिश्तों में काम करना पड़ता है हमको, ऐसा नहीं होता है कि आज एक रिश्ता बनाया और कल छोड़ दिया कि इसमें काम नहीं हो रहा है, ये हमारे हिसाब से नहीं चल रहा है ना, ऐसा तो नहीं होता है। तो जब हम किसी नए रिश्ते को बनाते हैं तो उस पर काम भी करना पड़ता है, तो करना भी चाहिए, कोई बुराई भी नहीं इसमें। आइडियाज़ और इंस्पिरेशन की बात कर रहा है आपका कार्ड, तो बहुत सुंदर कार्ड है, यानी कि आपके रिश्ते में ना हमेशा कुछ ना कुछ नया होता रहेगा। आप अपने रिलेशन को ज़िंदा रखने के लिए इसमें कोई ना कोई ऐसी चीज़ें करते रहें जो कि आपके रिलेशन को ज़िंदा रखें, उनको एक हारमोनी में रखें, एक अलाइव रखें, कि ज़िंदा रखें आपके रिश्ते को। कुछ ना कुछ नया करते रहे, अपने पार्टनर को सरप्राइज़ करते रहें, उससे बातचीत करते रहें, कोई भी एक ऐसा टॉपिक उठा लें जिससे उसे अच्छा लगे, आपको अच्छा लगे। कहीं घूमने जाएँ, कहीं बाहर खाना खाने जाएँ, चाय कॉफ़ी पीने जाएँ, कुछ भी नहीं है तो हाथ में हाथ पकड़ के निकल जाइए घूमने के लिए, है ना, उसमें तो पैसे नहीं लगते। शेयरिंग की बात कर रहा है आपका कार्ड, कुछ ना कुछ आइडिया की बात कर रहा है। एक ना इंस्पिरेशन, एक प्यार, एक दोस्ती अपने रिलेशन में आपको बनाए रखनी होगी अगर आपको ये रिलेशन चाहिए कि रिलेशन बिल्कुल ठीक रहे तो। रिलेशन बहुत अच्छा रहेगा आपका। बहुत बहुत प्यारे कार्ड आए हैं, पाइल वन के भी बहुत प्यारे कार्ड आए थे। अगर बाई चांस आपको इसमें आपकी रीडिंग नहीं मिलती है, ये समझ नहीं आती है, तो आप पाइल वन देख सकते हैं, हो सकता है उसमें आपके लिए रीडिंग हो। कार्ड बहुत सुंदर हैं, कार्ड बहुत प्यारे हैं, आप लोगों के लिए बहुत सुंदर मैसेज आए हैं। लेकिन जब आप, जो आप ये हैं जिन्होंने ये कार्ड चुना है, देखिए एक दोस्त बन के एक केमिस्ट्री बनाकर ही आपका रिलेशन चलेगा आगे। तो आपने ये रीडिंग सुनी है तो ये काम तो आपको ही करना होगा, और जब आपके पार्टनर अगर इस रीडिंग को सुनना चाहें तो आप उन्हें भी सुना दीजिएगा। हो सकता है कि वो भी अपने पे काम कर लें, तो हो सकता है दोनों ही अपने पे काम करें तो एक बढ़िया केमिस्ट्री बन जाए। तो इसे अपनी प्लेलिस्ट में कहीं सेव कर लीजिएगा, हो सकता है ये कहीं काम आ जाए। ठीक है, तो यही मैसेज था आपके लिए। खुश रहिए, हैप्पी रहिए। जो भी लाइफ में पार्टनर आएंगे सभी के साथ काम करना पड़ेगा, चाहे आप एक को छोड़ के दूसरे के पास जाएं, दूसरे को छोड़ के तीसरे के। सर्वगुण संपन्न कोई नहीं होता है, सब में कमियां होती हैं। ठीक है, तो अपने अच्छे दोस्त बनाइए, पहले पार्टनर को दोस्त बनाइए, उसके बाद उसके साथ में लवर बनते हुए भी, पति पत्नी बनते हुए भी एक अच्छा रिश्ता बनाइए दोस्त बन के। तो यही उम्मीद है कि आपको अपनी रीडिंग पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा, रीडिंग सुनते सुनते आप लोग भूल जाते हैं। और अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। होप आपकी लाइफ में जो भी पार्टनर आए, मेरी यही ब्लेसिंग्स और प्रेयर्स हैं आपके लिए कि आपके लिए वो बहुत अच्छा साबित हो और आपका जीवन खुशियों से भरा हो। तो क्या करना है आपको इसके लिए, आपको लिखना है कमेंट बॉक्स में येस और इस रीडिंग को करना है क्लेम अगर आप ऐसा लाइफ पार्टनर चाहते हैं तो। Thank you so very much, God bless you all.